गुड मॉर्निंग U.K.G class, कैसे हैं आप? बच्चों, आज आपका हिंदी का टर्न है तो चलिए हिंदी की बुक एंड कॉपी निकालिए। हमारा रिवीजन चल रहा है तो आज हम रिवीजन करेंगे आपकी ए से क्या होता है? एड़ी होता है ना? तो एक ही मात्रा वाले शब्द एंड एफ ऐसे क्या होता है? ऐनक। ऐसे ऐनक, यानी कि ए की मात्रा वाले शब्द। ओके? आज हम इन दोनों मात्राओं का क्या करेंगे? रिवीजन करेंगे। तो चलिए आप अपनी कॉपी ओपन कीजिए, जहाँ पे आपने ए ए की मात्रा वाले शब्द लिखे हैं, ए की मात्रा वाले शब्द लिखे हैं, वहाँ पे ओपन कीजिए। ओके? अब हम इन दोनों मात्राओं को कॉपी में करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप डे बृहस्पतिवार जो है आज आपका class work date fifteen month ten और ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी। ओके, सबसे पहले हम एक ही मात्रा वाले शब्द पढ़ेंगे। ओके बच्चों, ये आपने लिखे होंगे, आप उसी में पढ़ना, लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप पढ़ेंगे, ओनली लर्न। ओके, आपने क्या करना है, याद करना है इनको। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं एक ही मात्रा वाले शब्द। तो चलिए देखिए, शौ, शौ में किसकी मात्रा लगी आपकी? एक ही मात्रा, तो क्या बन गया ये? से र, शेर। फिर र, र में एक ही मात्रा बन लगी तो क्या बन गया? रे ल, रेल। म, म के ऊपर किसकी मात्रा है? एक ही मात्रा, तो क्या बन गया? मे ल, मेल। ओके, ख, ख में एक ही मात्रा बन गया तो खे ल, खेल। ओके, फिर तो, तो में एक ही मात्रा लगी तो क्या बन गया? ते ल, तेल। फिर ब, ब में एक ही मात्रा लगी तो क्या बन गया ये? बे ल, बेल। ओके, फिर सौ, सौ में एक ही मात्रा लगी तो क्या बन गया ये? से ब, सेब। ओके, फिर द, द में एक ही मात्रा लगी तो क्या बन गया ये? दे श, देश। ओके? तो ये क्या थे आपकी? एक ही मात्रा वाले शब्द थे, जो आपने क्या करना है? याद करना है। ओके? एक बार फिर से देख लीजिए। शेर, रेल, मेल, खेल, तेल, बेल, शेप, देश। ओके? अब पढ़ेंगे हम आपकी ए की मात्रा वाले शब्द। नीचे वाली देखिए, ऐसे क्या होता है? ऐनक। ओके, अब चलिए शुरू करते हैं। सौ सौ के ऊपर किसकी मात्रा लगी है आपकी? ए की मात्रा, तो श र, सैर। फिर प प में ए की मात्रा तो पै र, पैर। ओके, फिर म म में ए की मात्रा लगी तो क्या बन गया? मैं। नौ नौ में किसका डंडा है? आ का डंडा है तो ना, मैं ना। फिर तो तो में किसकी मात्रा है? ए की मात्रा तो तै रो, तैर। ओके, ब ब में किसकी मात्रा? ए की मात्रा तो क्या बन गया? बै रो, बैर। फिर म म में किसकी मात्रा है? ए की मात्रा तो मैं ल, मैल। ओके, तो आपने क्या करना है? इनको भी याद करना है। एक बार फिर से बोलती हूँ। सैर, पैर, मैना, तैर, बैर, मैल। ओके, तो चलिए बच्चों इनको याद कीजिए और अच्छे से कीजिएगा याद। ओके, चलिए।